हालो फ्रेंड्स वेलकॉम तुमाइं चैनल संकर सार्च विमें प्रीस इन दिस वीडियो विल स्टडी दे एक्जाम पैटर्न ओफ हिस्ट्री इन 2020 तो आज अभी जो चैंज कर रहा है आपका पैटर्न सिब्सट्री इसको कैसे कैसे कोशेंश पूछेंगा और कॉनसा कोश्चेंन कितने मार का पूछेंब क एद्हेंगे और योस्रेश पैल ने — पहले तो आपका जो कोश्चेंस होंगे, उसम्हां 31 , पर में आपका 31 questions होंगे और यह 31 questions जो होंगे यह 5 पार्ट में divide होंगे क्या क्या 5 पार्टे पहले पार्टे पार्टे में आपका होंगे वान मार्कर का question ओके तो इसमें है OTQ question इसका मतलब है objective type questions तो जो confusion है आपके मन में सारे MCQs होंगे यह MCQ नहीं है यह objective type questions इसमें कुछ भी पुछा जा सकता है जैसे fill in the blanks भी हो सकता है match the following भी हो सकता है कुछ भी हो सकता है तो आप यह मत सूचे कि सिर्फ multiple choice ही होंगे तो यह है आपका objective type question इसका मतलब आपका 1 mark का questions होंगे लेकिन वो कुछी भी type में हो सकते है तो पहले MCQ जो question आपका जो होंगे one mark का question उसमें क्या होंगे total question होंगे आपका 20 जो 20 है पहले book one ancient history आपका आएगा 7 mark आपका medieval से आएगा आपका 8 mark मतलब 8 question and आपका modern से आएगा आपका 5 question that is 5 mark आप ध्यान से दिखिए यह जो modern book है modern book से 1 mark का question कम आएगा लेकिन आपका ancient and medieval से 1 mark ज्यादा आएगे उसके बाद हमें चलते हैं part B को part B में क्या है three markers question जो है short answer question short answer questions में क्या होगे तो आपका जो book one है ancient history से एग question medieval से भी एग question लेकिन modern से दो question आप दिखिए यहाँ जो वो one mark question में तीन मार कम दिया यहाँ थोड़ा कम दिया वेटेस तो यहाँ आपको वेटेस ज्यादा दे दिया उके उसके बाद source best question source best question का मतलब आप समझ रही होंगे source best question का मतलब है जो आपका paragraphs होंगे आपका book से और वो book की according लिए आपका लिखा होगा paragraph की according आपको answer देना होगा लेकिन उसको करने का जो तरीका है वो कैसा है आपके पास subject knowledge होना चाहिए आपका chapter का knowledge होगा तो भी question को आप अच्छा से attempt कर सकते हैं पाराग्राफ के अंदर आपका book के अंदर जो box बनायके paragraph दिया है उसको भी आप थोड़ा सा ध्यान से पढ़िए तो source based question दीन होंगे हर book से एक एक, book one से एक, book two से एक और book three से भी एक उसके बाद आगे चलते है long answer questions, long answer question मतलब 8 mark का questions होंगे तो उसके बाद हम दिखते है map question, map आपको 6 आएगा तो जो 6 map आएगा तो एक, एक मार्का 6 मार्क होंगे वो और ये map के लिए आपको डरने का जरूरत नहीं है, मैं आपको systematic wave में, आप मेरा ये channel को subscribe कर लिजिए और जबी भी मैं video डालूँगा आपको पता चल जाएगा, मैं इसके उपर map के उपर बढ़ियां से बना के एक video डाल दूँगा तो वीडियो से आपको 6 मार्क मिल जाएगा, एक भी question ऐसे नहीं होगा, जो इसके बाहर आएगा, आप इससे clear हो जाएगे कि क्या क्या आएगा questions, उसके बाद हम आगे चलते हैं, तो इसके मतलब total जो है, इसमें book 1 से आएगा 24, book 2 से आएगा 25, book 3 से आएगा 25, और map आएगा टोटाल मिला कि आपका 80 marks questions आएगे, तो इसको मैं अच्छा से divide कर दिया हूँ, आप इसकी accordingly preparation शुरू करिए, और one marker question के लिए डरने का कोई जरूरत नहीं है, आप NCRT को ध्यान से पढ़िए, NCRT से एक एक question आप उठाईए और इसको ध्यान से लिखिए, बोई questions आपका paper में पाएंगे और NCRT के बाहर आपको कुछ भी नहीं आएगा, आप मालो चाहते होंगे कोई books उठा लेंगे, जो book में one markers लिखा होगा आपको इसको पढ़ लेंगे, ऐसे आप नहीं crack कर पाएंगे, आपको 100 रखना है, तो आपको follow करना पढ़ेगा NCRT को, NCRT का हर line को आप Okay, thank you so much.